नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं parul tyagi और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम good morning India. Good morning India में आज खबरें क्या-क्या हैं बताएंगे आपको, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं आज का सुविचार। अगर आप फेलियर को टेंशन नहीं देंगे तो आपको कभी भी सक्सेस नहीं मिलेगी, इसीलिए हमेशा अपने फेलियर से सीख लेना बहुत जरूरी है। तो चलिए इसी पॉजिटिविटी के साथ खबरों का भी रुख कर लेते हैं। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे मंगलवार को यानी कि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करने वाले हैं। मुलाकात में उद्धव ठाकरे आधिकारिक रूप से मराठा आरक्षण, ओबीसी आरक्षण और ताउते तूफान से हुए नुकसान का मुद्दा भी उठाएंगे। उद्धव ठाकरे चाहते हैं कि मराठा आरक्षण के लिए सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद केंद्र ओबीसी की सूची संशोधन कर उसमें मराठाओं को शामिल करे और पुनर्विचार याचिका में केंद्र पहले की तरह सहयोग जारी रखे। साथ ही उद्धव ठाकरे चाहते हैं कि ताउते तूफान से हुए नुकसान की भरपाई के लिए गुजरात की तर्ज पर एक हजार करोड़ महाराष्ट्र को भी दिया जाए। वहीं उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री बनने के बाद दूसरी बार प्रधानमंत्री से मिलने आ रहे हैं। जानकारी, जानकार इस मुलाकात के राजनीतिक मायने भी निकाल रहे हैं। जाहिर तौर पर जब दो राजनेता मिलते हैं तो उनके बीच राजनीतिक चर्चाएं भी होती हैं। वैसे तो राजनीति में कहा जाता है कि चर्चा और खर्चा चलता रहना चाहिए। उद्धव ठाकरे और मोदी के बीच संबंध मधुर होने की निशानी के तौर पर शिवसेना के सूत्र ने याद दिलाया कि जब कोरोना की दूसरी लहर से देश हलकान था, उस समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुंबई मॉडल की खूब तारीफ की थी। ये तारीफ पीएम मोदी ने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और अन्य मुख्यमंत्रियों की मौजूदगी में की थी। यही नहीं, प्रधानमंत्री मोदी ने स्वास्थ्य मंत्रालय के अफसरों और कोविड टास्क फोर्स के अधिकारियों से भी मुंबई मॉडल की स्टडी करने के लिए कहा था। राजस्थान में कोरोना संक्रमण के मामले कम होते ही अशोक गहलोत की सरकार अब एक्शन मोड में नजर आ रही है। दरअसल गहलोत सरकार ने सोमवार देर रात कई जिलों के एसपी समेत कई आईपीएस अधिकारियों का तबादला कर दिया है। सरकार ने जिन पंद्रह आईपीएस अधिकारियों को इधर से उधर किया, उनमें ज्यादातर विवादित और बड़े नाम शामिल हैं। तबादलों की लिस्ट में शराब तस्करी के मामले में विवादों में घिरे सिरोही जिले के एसपी हिम्मत अभिशाला टाक भी हैं। ड्रग्स और नशे माफिया को लेकर स्थानीय नेताओं से टकराव की वजह से विवादों में घिरी नागौर की एसपी श्वेता धनखड़ का भी तबादला कर दिया गया है। वहीं नौकरी में रहते हुए दो शादियों के मामले में बर्खास्त किए गए तेज तर्रार आईपीएस अधिकारी पंकज चौधरी भी सुप्रीम कोर्ट से मुकदमा जीतने के बाद पोस्टिंग पा चुके हैं। हालांकि सरकार में छत्तीस का आंकड़ा होने की वजह से इन्हें स्टेट डिजास्टर रिस्पांस में लगाया गया है।
महाराष्ट्र के पुणे से एक बेहद दुखद खबर सामने आ रही है। दरअसल पुणे में केमिकल बनाने वाली फैक्ट्री में भीषण आग लग गई, जिससे आग में मरने वालों का आंकड़ा सत्रह पहुंच गया है। इनमें पंद्रह महिलाएं भी शामिल हैं। बता दें, फैक्ट्री के आग पर अब तक काबू पा लिया गया है और फिलहाल अंदर कूलिंग के साथ साथ सर्च ऑपरेशन भी जारी है। इस घटना में जान गंवाने वालों के परिवार वालों के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दो लाख रुपए के मुआवजे का ऐलान किया है। वहीं घायलों के लिए पचास हजार की मदद की बात कही गई है। पीएमआरडीए पुणे के चीफ पोस्ट फोड़े ने कहा है कि आग तब लगी जब प्लास्टिक पैकिंग का काम चल रहा था। धुआं इतना ज्यादा था कि महिला कर्मचारियों को भागने का कोई रास्ता ही नहीं मिला। हमने सत्रह शव बरामद किए हैं, जिनमें से पंद्रह महिलाएं हैं और दो पुरुष हैं। कूलिंग और सर्च ऑपरेशन अभी भी जारी है। वहीं भीषण आग की इस घटना पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शोक जताया है। मौसम विभाग ने मुंबई समेत राज्य के अन्य तटीय क्षेत्रों में भारी बारिश का पुनः अनुमान जताया है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने किसी अनहोनी से निपटने के लिए राज्य प्रशासन को मुस्तैद रहने का आदेश भी दिया है। मुख्यमंत्री की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि कोविड 19 से पीड़ित और अन्य मरीजों के उपचार में किसी भी प्रकार की कोई बाधा नहीं होनी चाहिए। उन्होंने राज्य प्रशासन को निर्देश दिया है कि निचले स्थानों को और क्षतिग्रस्त भवनों और भूस्खलन वाली जगहों में रहने वालों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया जाए। साथ ही मुख्यमंत्री ने संरक्षण मंत्रियों को जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरणों के साथ बैठक करने को भी कहा है। उन्होंने कहा कि मुंबई महानगर क्षेत्र और कोंकण क्षेत्र में 9 जून से 12 जून के बीच भारी बारिश का पुनः अनुमान है। किसी अनहोनी का सामना करने के लिए खुद को तैयार रखें। मुंबई के क्षेत्रीय मौसम विभाग केंद्र ने ट्वीट करते हुए कहा कि क्षेत्र में अगले पांच दिन में मौसम बिगड़ने की चेतावनी दी गई है। कोंकण और मध्य महाराष्ट्र के घाट क्षेत्रों में 10 जून से ज्यादा बारिश होने की पूरी संभावना है। क्या कोरोना वायरस की उत्पत्ति चीन में ही हुई? इसे लेकर अब तक कोई ठोस सबूत सामने नहीं आ सका है। हालांकि तमाम विशेषज्ञ चीन की तरफ भी उंगली उठा रहे हैं। इस बीच विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कहा है कि वो चीन को मजबूर नहीं कर सकता कि वो वायरस की उत्पत्ति को लेकर और ज्यादा आंकड़े उपलब्ध कराए। डब्ल्यू एच ओ ने कहा कि हालांकि वो इस बात पर जोर देता रहेगा कि इस बात की जांच जारी रहनी चाहिए कि आखिर वायरस कहां से आया और इस तरह दुनिया में कैसे फैल गया। चीन से निकलकर दुनिया भर में तबाही मचाने वाले कोरोना वायरस की उत्पत्ति का पता लगाने में जुटा अमेरिका अब ड्रैगन के खिलाफ किसी भी हालत में नरमी बरतने के मूड में नहीं है। अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकेन ने कोरोना वायरस के लिए चीन को जिम्मेदार ठहराते हुए कहा है कि कोरोना वायरस के खात्मा करने के लिए और अगर भविष्य में इस तरह की महामारी से बचना है तो इसकी तह तक जाना होगा। उन्होंने कहा कि चीन अब तक उस तरह से जांच नहीं करने दे रहा जैसी जांच होनी चाहिए थी।
GoodMorningIndia में खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही, लेकिन देश में एक बार फिर से आप लोगों से यही अपील है, देश में अनलॉक हो गया है, सावधानी बरतना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। घरों से निकलें, मास्क लगाकर निकलें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और बार-बार हाथ धोते रहें। इसी के साथ हम कोरोना से जल्द ही निजात पा सकेंगे, लेकिन बहुत ज़रूरी है कि अपना, अपनी फैमिली और अपने फ्रेंड्स का बहुत ख्याल रखें। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।